हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ चैप्टर नंबर टेन। इसके पहले मैंने चैप्टर वन टू नाइन कंप्लीट करवा दिए हैं। यहाँ पे मैं chapter number ten mensuration complete करवाने वाली हूँ। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसमें हम डिफरेंट टाइप के शेप्स की स्टडी करेंगे। प्लेन शेप्स कैसे होते हैं, सॉलिड शेप्स कैसे होते हैं, उनके बारे में, उनका फॉर्मूला क्या होता है, area कैसे फाइंड आउट किया जाता है, पेरीमीटर क्या होता है। तो इस टाइप की जो डिफरेंट डिफरेंट बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं वो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो मेरी स्क्रीन में आपको कुछ शेप्स तो दिखाई दे रहे हैं जो कि सॉलिड शेप्स हैं, ठीक है। ये सारे के सारे शेप्स कैसे होते हैं, इनका पैरामीटर कैसे फाइंड आउट किया जाता है, इनका area कैसे फाइंड आउट किया जाता है, तो कुछ शेप की स्टडी हम आज के चैप्टर में करने वाले हैं। तो चलिए आज मैं आपको टेन पॉइंट वन एक्सरसाइज करवाने वाली हूँ। टेन पॉइंट वन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। उसके पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन बताऊंगी कि mensuration का इंट्रोडक्शन क्या है, और फिर हम फटाफट से पूरी एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे और क्वेश्चन भी साथ में सॉल्व करेंगे। चलिए मुझे ये बताइए कि मेरे जो इसके पहले वाले वीडियोस हैं वो आपको पसंद आ रहे हैं कि नहीं, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप लोगों के लाइक कमेंट्स तो आ नहीं रहे, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं कि नहीं। हाँ, तो आप लोग भी मुझे लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आन-, आगे आने वाले सभी वीडियो आपको प्रॉपरली तरीके से मिल सके। तो चले हम आज की एक्सरसाइज यहाँ पे स्टार्ट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। तो यहाँ पे मेरी फर्स्ट स्लाइड है जहाँ पे मैं इंट्रोडक्शन देखूंगी। तो इंट्रोडक्शन में मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लेन शेप है। कैसे शेप्स हैं? डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लेन शेप हैं। तो, अ, आप लोगों ने देखा होगा, जैसे कि, अ, मैं आपको बताती हूँ, when we talk about some plane shapes, जैसे ये हमारे कुछ प्लेन शेप्स यहाँ पे गिवन है, shown below, we think of their region and their boundaries. हम उनकी रीजन्स देखते हैं कि मतलब उनका area कितना है और उनकी जो बाउंड्री है हम उसकी बात अगर करते हैं, ठीक है। We need some measures to compare them. हमको अगर इस फिगर को इससे कंपेयर करना तो हमें कुछ मेजर्स की ज़रूरत होगी, हमें पता करना होगा कि इस फिगर का area कितना है, इसका area कितना है, इसका पेरीमीटर कितना है, सिमिलरली इसका पेरीमीटर। तो अगर हमें शेप्स को कंपेयर करना है तो हमको उसके बारे में कुछ मेजर्स पता होने चाहिए। सो, चलो हम देखते हैं आज की क्लास में। ये देखिए यहाँ पे हमारे पास कुछ शेप्स गिवन है। नेक्स्ट पेरीमीटर। तो सबसे पहले हम देखेंगे पेरीमीटर। अब पेरीमीटर क्या होता है वो हम देखते हैं। तो look at the following figures. यहाँ पे जो हमारे पास कुछ फिगर्स दिखे, दिख रहे हैं, you can make them with a wire और अ स्ट्रिंग। आप ये फिगर वायर और स्ट्रिंग से बना सकते हो। सपोज आपने वायर को ऐसे यहाँ से क्या किया, थोड़ा सा टर्न कर दिया, फिर ऐसे टर्न किया, ऐसे टर्न किया, ऐसे, और एक वायर की हेल्प से आप ये फिगर ड्रॉ कर रहे हो। सिमिलरली एक ट्रायंगल भी आप वायर से इस तरीके से बना सकते हो, एक रेक्टेंगल भी, रोम्बस भी बना सकते हो वायर की हेल्प से या स्ट्रिंग की हेल्प से या किसी रोप की हेल्प से भी आप इसको बना सकते हो। तो अगर हमने किसी एक पॉइंट से स्टार्ट किया तो उस पॉइंट को हम क्या कहेंगे, S point. If you start from point S in each case, हर केस में अगर आपने पॉइंट एस से स्टार्ट किया और मूव क्या किया आपने, move along the line segment, मतलब ये एक लाइन है, फिर ये एक लाइन है और एक लाइन है, ठीक है। तो हमने क्या किया, एक पॉइंट एस से स्टार्ट किया, फिर मूव किया along the line segments, then you can again reach the point S. अगर आप यहाँ से स्टार्ट करते हो, फिर आप यहाँ पर आते हो और फिर वापस से यहाँ पे आते हो तो आप उसी पॉइंट में वापस से पहुँच जाओगे, ठीक है। You have made a complete round off, आपने एक क्या किया, पूरा का पूरा कंप्लीट राउंड लिया और वापस आप उसी पॉइंट पे आके पहुँच गए। Now shape in each case A B C, ये जो हमारे पास तीन केसेस है, एक है हमारा ए, एक है बी और एक है C. The distance covered is equal to the length of the wire used to draw the figure. अब हमने यहाँ से बनाने में, मतलब हमारी जो स्ट्रिंग थी या वायर थी उसको यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक आने में, यहाँ एंड करने में जितना भी डिस्टेंस कवर किया है वो पूरा का पूरा होता है हमारा क्या, पेरीमीटर। किसी भी फिगर में हमने यहाँ से स्टार्ट किया, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ पर आए, फिर तो ये जो डिस्टेंस हमने कवर किया है ये होता है हमारा पेरीमीटर ऑफ द शेप। उस शेप का पेरीमीटर होता है। क्या होता है, the distance is known as the perimeter of the closed figure. It is the length of wire needed to form a figure. ये एक्चुअल में एक लेंथ ऑफ वायर होती है जो कि फिगर को फॉर्म करने के लिए यूज होती है, ठीक है। समझ में आया पेरीमीटर क्या होता है? The idea of perimeter is widely used in our daily life. आप डेली लाइफ में भी पेरीमीटर को कई जगह यूज करते हो। चलो मैं बताती हूँ। A farmer who wants to fence his field, जैसे कि एक फार्मर की फील्ड है जहाँ पे वो गेहूँ या चावल जो भी है वो यहाँ पे लगा रहा है, तो उसको अपनी पूरी फील्ड को कवर करने के लिए फेंसिंग लगानी होती है। फेंसिंग पता है ना, ताकि कोई एनिमल्स ना आ जाए या कोई उसकी जो भी, जो भी उसका जो ये लैंड है उसको खराब ना करे, ठीक है। तो वो क्या करता है, अपनी फील्ड को पूरा कवर करने के लिए फेंसिंग लगाता है। तो फेंसिंग वो कैसे लगाएगा, वो यहाँ से स्टार्ट करेगा, यहाँ जाएगा, यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ पे आके वो एंड करेगा। तो ये जो एंड स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट एक ही जगह पे आके मिलता है, मतलब एक सरफेस, एक जो शेप है उसको पूरा क्लोज करके आता है, उसको हम कहते हैं पेरीमीटर। फिर और एग्जाम्पल्स देखो, an engineer who want plan to build a compound wall on the all side of the house. अब एक इंजीनियर है, वहां पे एक हाउस बनाया उसने, ठीक है। सपोज ये इंजीनियर ने एक हाउस बनाया, उसमें इतने सारे विंडोज हैं, ये रूम्स हैं, ये विंडोज हैं। अब इस पूरे हाउस को उसको कवर करने के लिए एक बाउंड्री बनानी होगी, ठीक है। तो ये हो जाएगा पेरीमीटर ऑफ द हाउस। तो इंजीनियर भी क्या करता है, पेरीमीटर बनाता है। एक पूरे हाउस को कवर करने के लिए जो बाउंड्री बनाता है उससे हम कहते हैं perimeter.
A person preparing a track to conduct a sport. अब आपने देखा होगा कि जैसे आपके स्पोर्ट्स होते हैं, सपोज क्रिकेट होता है, फुटबॉल होता है, वॉलीबॉल, ऐसे जितने भी स्पोर्ट्स होते हैं, तो वो पूरी बाउंड्री जो होती है वो पूरी कवर होती है। अगर सर्कुलर है तो सर्कुलर बाउंड्री पूरी कवर होगी। तो ये जो पूरी बाउंड्री कवर होती है उसको हम कहते हैं पेरीमीटर ऑफ द स्क्वायर और the boundary. All these people use the idea of perimeter. यहाँ पे सभी लोगों ने अपने अपने तरीके से डेली लाइफ में पेरीमीटर का आइडिया दिया। So perimeter is the distance covered along the boundary forming a closed figure when you go around to the figure once. क्या होता है पेरीमीटर? आप जो बाउंड्री को पूरा कवर करते हो, ठीक है, तो वो पूरी बाउंड्री जो कवर होती है उसे हम कहते हैं पेरीमीटर ऑफ द राउंड और द रेक्टेंगल। जो, जो भी शेप होगा आपका उसको अगर आप पूरा कवर करोगे, ठीक है, पूरा क्लोज पाथ बनाओगे तो वो हो जाएगा आपका पेरीमीटर, ठीक है। सपोज मेरे पास एक ये रेक्टेंगुलर बॉक्स है, ठीक है, ये एक रेक्टेंगुलर बॉक्स है। अब इसका पेरीमीटर हम कैसे निकालेंगे, तो ये अगर हमने इस पॉइंट से स्टार्ट किया तो ये पॉइंट हमारा यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पर आया, फिर यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ पे, और फिर यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ पे। तो इस पॉइंट, ये जो पूरा area जो हमारा यहाँ पे कवर हो रहा है, ठीक है, ये क्या होगा, इस रेक्टेंगुलर बॉक्स का पेरीमीटर होगा। क्लियर है? आगे आपको समझ में पेरीमीटर कैसे होता है, ठीक है। So moving on next, we are going to next, we have some example for finding the perimeters. तो देखो यहाँ पे आपके पास एक टेबल है, ठीक है, measure and write the length of the four side of the top of your study table. तो यहाँ पे आपके पास एक टेबल है, ठीक है, तो टेबल में देखो यहाँ पे A B C D D C and D A, ये पूरे के पूरे जो यहाँ पे जो, अ, लेंथ है उनको हमें क्या करना है, मेजर करना है। तो सपोज यहाँ पे जो हम इसको मेजर करके इसका जो आंसर लिखेंगे तो वो कैसे होगा, measure and write the length of the four side of the top of square study table. अब यहाँ पे एक स्टडी टेबल है, ठीक है, तो ये कुछ रेक्टेंगुलर शेप का है। यहाँ पे अगर मैं इनके डिस्टेंस देखती हूँ, सपोज ए बी जो है मेरा यहाँ पे सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक है, और सी डी भी मेरा सिक्स सेंटीमीटर है। अब ए डी और बी सी जो है मेरे वो फोर फोर सेंटीमीटर है, ठीक है। तो, uh, now the, uh, sum of the length of the four side, अगर मैं इनको लेंथ को सम करती हूँ तो ये लेंथ हो जाएगी मेरी सिक्स फोर सिक्स फोर, कितनी हो जाएगी ये ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो हम बोलेंगे ये जो टेबल का पेरीमीटर है वो क्या है, ट्वेंटी सेंटीमीटर का। तो पेरीमीटर को मेजर करने के लिए हमें क्या करना होगा कि सारी की सारी जो साइड्स होगी उनको हम नेमिंग कर देंगे ए बी सी डी, और फिर उनका जो जो मेजरमेंट होगा वो सारी की सारी साइड्स को हम ऐड करेंगे, और ऐड करने के बाद जो हमारा रिजल्टेंट आएगा वो हमारा पेरीमीटर होगा, ठीक है। तो समझ में आ गया कि व्हाट इज पेरीमीटर, आपको समझ में तो आ गया होगा। Now second, measure and write the length of the four side of the page of your notebook. अब आपकी अगर नोटबुक है सपोज ये है आपकी एक नोटबुक, आपको इसकी सारी लेंथ और विड्थ ये सारी की सारी चीज़ें आपको मेजर करनी है, ठीक है। तो मेजर करने के बाद इनका जो जो भी यहाँ पे डिस्टेंस आएगा, सपोज मैंने इनको नेम कर दिया ए बी सी डी, ठीक है। अब ये हो गया आपका 4, ये हो गया, अ, 6, अगेन ये 4 हो गया और ये हो गया 6, ठीक है। तो ये इनकी लेंथ और विड्थ हो गई। अब इनको मैं मेजर करके यहाँ पे इसका आंसर लिखती हूँ, तो ये हो जाएगा मेरा ए बी हो जाएगा 4, बी सी हो गया 6, सी डी हो गया 4 और डी ए हो गया मेरा 6। तो इसका भी आंसर मेरा कितना आ जाएगा, 20 centimetre. What is the perimeter of the page? Page का पेरीमीटर कितना होगा, 20 सेंटीमीटर, ठीक है। गॉट माय पॉइंट कि पेरीमीटर आपको कैसे कैलकुलेट करना है। Moving on next we have some more examples. So Meera went to the park. Meera कहाँ गई, पार्क गई। 150 meter long and 80 meter wide. She took one complete round on its boundary. Uh, what is the distance covered by her? तो सबसे पहले अगर मैं पार्क यहाँ पे ड्रॉ करती हूँ तो ये है सपोज मेरा पार्क, ठीक है। अब पार्क में जो, अ, डिस्टेंस होगा 150 मीटर लॉन्ग है, तो ये जो होगा आपका डिस्टेंस, ये 150 मीटर क्या हो गया, लॉन्ग हो गया, और वाइड कितना हो गया, 80 मीटर वाइड हो गया, ठीक है। तो मुझे इसका अगर पेरि-, अब वाइड है मतलब ये भी 80 हो जाएगा और ये भी 150, तो मुझे अगर इसका पेरीमीटर निकालना तो ये हो जाएगा ए बी सी डी। अब पेरीमीटर मैं कैसे कैलकुलेट करूँगी, तो पेरीमीटर जो होगा मेरा वो हो जाएगा A B plus B C plus C D plus D A, ठीक है। मैं क्या करूँगी, सारी साइड्स को सम कर लूँगी। After summing all the side what we are getting here, 150 metre plus 80 metre plus 150 metre plus 80 metre, ये सब किस में हो जाएँगे, मीटर्स में होंगे। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पे, 0, और ये हो जाएगा 10 एट एट 16, तो ये हो जाएगा 26 का 2 कैरी 1 2, और ये भी 2 हो गया, तो ये हो गया आपका 4, तो ये हो गया आपका 460 किलोमीटर्स। गॉट माय पॉइंट, कैसे आएगा, ठीक है। तो ये 460 मीटर आपका आंसर हो गया कि पेरीमीटर आपका कितना होगा, अ, जो भी आपका पार्क है उसका पेरीमीटर हो जाएगा 460 metres. Find the perimeter of the following figure. अब इस फिगर का अगर मुझे पेरीमीटर निकालना है तो पेरीमीटर निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा, तो देखो पेरीमीटर हम कैसे निकालेंगे। यहाँ पे हमारे पास ए बी दिया है 40 सेंटीमीटर, फिर बी सी दिया है 10 सेंटीमीटर, सी डी गिवन है 40 एंड डी ए है 10, ठीक है। तो पेरीमीटर मेरा यहाँ पे कितना हो जाएगा, 100 सेंटीमीटर, ठीक है। नाउ बी फिगर में भी मेरे पास एक और, अ, पेरीमीटर हमको निकालने के लिए एक शेप गिवन है, तो इसका भी हमें पेरीमीटर निकालना है। तो पेरीमीटर निकालने के लिए यहाँ पे ये स्क्वायर है तो इसकी सारी साइड्स बराबर है, तो यहाँ पे आ जाएगा 5 फाइव फाइव फाइव। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि फोर इंटू फाइव भी हम लिख सकते हैं, या फिर ये हो गया आपका ट्वेंटी और ये हो गया आपका सेंटीमीटर, ठीक है। तो ऐसे आपको कैलकुलेट करना। मूविंग ऑन नेक्स्ट, देखो अब यहाँ पे हमारे पास एक और फिगर है, एक और शेप हमारे पास गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें पैरामीटर निकालना है, तो पैरामीटर निकालने के लिए हमें एक एक मेजरमेंट प्रॉपरली लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे पास ए बी कितना है वन सेंटीमीटर, फिर बी सी कितना है थ्री सेंटीमीटर, फिर सी डी कितना है थ्री, फिर E F sorry D E कितना है वन सेंटीमीटर, फिर ई एफ है आपका थ्री सेंटीमीटर, फिर एफ जी है आपका थ्री सेंटीमीटर, फिर जी एच है वन सेंटीमीटर, फिर एच आई है थ्री सेंटीमीटर, फिर आई जे है आ, कितना है थ्री के बाद वन, फिर उसके बाद है आपका जे के, तो जे के भी आप नहीं सॉरी जे के तो पहले आएगा वन सेंटीमीटर, एक सेकेंड कहाँ तक आ गए थे हम एच आई, तो एच आई है आपका कितना वन सेंटीमीटर, फिर उसके बाद आपका एच आई के बाद ये तो एच जी है one centimetre, sorry G H है आपका कितना वन सेंटीमीटर, फिर एच आई आपका थ्री सेंटीमीटर, फिर उसके बाद आई जे मतलब आई जे एच आई और आई जे दोनों आपका थ्री सेंटीमीटर है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका जे के है, तो जे के आपका वन सेंटीमीटर है, फिर उसके बाद है आपका के एल, तो ये थ्री सेंटीमीटर और ए एल भी आपका थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आएगा वन फोर फाइव वन। अपन डायरेक्टली थ्री को पहले कर लेते हैं, one two three four five six seven eight, eight three है, तो एट इंटू थ्री कितना हो जाएगा हमारा एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर प्लस वन कितने हैं वन टू थ्री फोर, तो प्लस फोर इंटू वन कितने हो जाएंगे वन, फोर वन ज़ा फोर, तो ये फोर हो गए, तो आंसर हो गया आपका कितना ट्वेंटी एट, क्या हो गए सेंटीमीटर, ठीक है। ना नेक्स्ट फिगर में यहाँ पे हमारे पास फिगर देखो, अपने पास एक शेप है, इसमें भी हमको इसका पैरामीटर कैलकुलेट करना। पैरामीटर कैसे कैलकुलेट करते हैं, सारी साइड्स को सम करते हैं। तो यहाँ पे ए बी गिवन है हमारे पास हंड्रेड, फिर बी सी गिवन है वन ट्वेंटी, फिर सी डी हमारी गिवन है नाइन्टी, और फिर फोर्टी फाइव, फिर सिक्सटी और फिर एटी, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन हमारे पास गिवन है। तो ये हंड्रेड प्लस वन ट्वेंटी हो गया हमारा टू ट्वेंटी, फिर टू ट्वेंटी और नाइन्टी कितना हो गया हमारा, हम लोग ऐसे कर लेते हैं टू ट्वेंटी प्लस नाइन्टी और सिक्सटी और एटी है ना, तो इनको एक साथ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा फाइव, यहाँ पे हो जाएगा एट और फोर हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस नाइन होगा इलेवन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और सिक्स हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन। अब इसको ऐड करो तो ये हो जाएगा आपका सेवन एट नाइन, ये हो जाएगा फोर, तो आपका फोर नाइन्टी फाइव मीटर इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे समझ में कैसे आपको आंसर कैलकुलेट करना है पैरामीटर्स का। सिंपल है, आपको जो भी फिगर होगा उसकी सारी की सारी बाउंड्रीज में जो भी आपके पास गिवन, अ, मेजरमेंट्स होंगे उनको हम ऐड करेंगे और सारे मेजरमेंट जब ऐड करेंगे तो जो रिजल्टेंट आएगा वो होगा हमारा perimeter. So perimeter of rectangle. अब हम पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल कैसे निकालेंगे? तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, let us consider rectangle ABCD. यहाँ पे हमारे पास ए बी सी डी एक रेक्टेंगल गिवन है whose length and breadth are 15 centimeter and 9 centimeter respectively. अब इसकी लेंथ और ब्रेथ हमको 15 सेंटीमीटर और 9 centimeter respectively given. What will be its perimeter? Perimeter of rectangle is equals to sum of length of its four side. अब हमको पता है कि रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है, sum of length of four sides. ठीक है, हमको एक चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है कि जो भी अपोजिट साइड्स होती हैं, तो कौन कौन सी यहाँ पे ए बी है, इसकी अपोजिट कौन सी है डी सी, तो ये हमेशा इक्वल होंगी। सिमिलरली बी सी की अपोजिट कौन सी साइड है डी ए, तो ये भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो ये पॉइंट हमें बहुत अच्छे से याद रखना है। ठीक है, इसको आप अपनी नोटबुक में कहीं ना कहीं नोट कर लीजिए कि opposite sides of a rectangle are equal. ठीक है, नाउ अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमको क्या करना है, सबकी लेंथ को ऐड करना है। तो सबसे पहले ए बी ले लेंगे, फिर बी सी, फिर सी डी, फिर डी ए। तो ये देखो मैंने यहाँ पे A B, B C, C D, D A ले लिया। ठीक है, अब क्या किया, A B, B C, C D, D. अब क्या किया, ए बी और बी सी, यहाँ पे ए बी इक्वल्स टू हमारा कितना होता है, डी सी होता है, और बी सी इक्वल टू कितना होता है हमारा, डी ए होता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने, अ, A B equal to C D होता है, तो ये जो सी डी है इसके इक्वल में यहाँ पे ए बी लिख दिया, और यहाँ पे B C equals to D A D होता है या डी ए होता है, तो यहाँ पे हमने बी सी ले लिया। ठीक है, तो अब इनको हम लिख सकते हैं टू इंटू ए बी और टू इंटू बी सी। ठीक है, आ रहा है समझ में, इनको टू इंटू ए बी और टू इंटू बी सी क्यों लिख सकते हैं, देखो मैं आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे पास है A B plus B C plus C D और प्लस डी ए। अब हमें पता है कि ए बी इक्वल्स टू हमारा क्या होता है, ए बी इक्वल्स टू होता है सी डी और ए डी इक्वल्स टू हमारा होता है बी सी। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ए बी तो ए बी रहेगा और बी सी हमारा बी सी रहेगा, बट सी डी को भी हम ए बी लिख सकते हैं, ये देखो, और डी ए को भी हम बी सी लिख सकते हैं, ये आ गया। तो यहाँ पे ए बी भी दो बार आ गया और बी सी भी दो बार आ गया, तो हम इसको लिख सकते हैं टू ए बी ठीक है, और प्लस इसको लिख सकते हैं टू इंटू बी सी। तो अब यहाँ पे हमारे पास ए बी की वैल्यू कितनी है 15 और बी सी की वैल्यू कितनी गिवन है हमारे पास 9। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, two into fifteen thirty plus two nine ज़ा एटीन, तो your answer will be 48 centimetre. ठीक है, आगे समझ में आपको कैसे निकालना है, तो this is the method of perimeter of rectangle. ठीक है, now we have some more questions, तो इन्हें भी हमें ट्राई करना है। So for trying these question, first of all we will read these questions. Now find the perimeter of the following rectangle. अब यहाँ पे रेक्टेंगल हमें गिवन है और इनका पेरीमीटर हमें फाइंड करना। तो पहले रेक्टेंगल तो इन्होंने फाइंड कर दिया, अब सेकंड रेक्टेंगल को हम खुद फाइंड करेंगे। तो देखो यहाँ पे 0.5 और यहाँ पे लेंथ गिवन है और ब्रेथ। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि जब हमारा रेक्टेंगल होगा, ठीक है, तो रेक्टेंगल के केस में हमारी लेंथ कितनी होगी, लेंथ हो जाएगी 0.5 और विड्थ हो जाएगी 0.25, तो ये दोनों की सेम हो जाएगी, ठीक है, इसकी भी सेम हो जाएगी। तो जब दो विड्थ और दो लेंथ सेम होगी तो हम उसको क्या लिख सकते हैं, two into zero point five plus two into zero point two five, ठीक है। तो इस केस में आपका आंसर कितना आएगा, फाइव टू ज़ा टेन, और ये वन के बाद होगा तो यहाँ वन आ जाएगा, प्लस अब ये हो जाएगा फिफ्टी वन टू, तो ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1.5 क्या हो जाएगा मीटर, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है 18 और 15, तो अगर आपका 18 और 15 है तो यहाँ पे ये लेंथ हो गई आपकी 18 और ये विड्थ हो गई आपकी 15, तो ये भी 18 हो जाएगी और ये भी 15 हो जाएगी। तो इसको हम लिख सकते हैं two into eighteen plus two into fifteen, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 36 प्लस ये हो जाएगा आपका, अ, 30। Answer, your answer will be 66 क्या हो जाएंगे सेंटीमीटर, ठीक है। अब लास्ट जो क्वेश्चन है वो 10.5 और 8.5 है, तो ये आप खुद कर लेना, this is the homework for you, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना। तो देखो आप समझ गए होंगे कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल कैसे कैलकुलेट करते हैं। पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल के लिए हमें क्या करना होता है, length plus breadth plus length plus breadth लेनी होती है, और जब दो बार लेंथ और दो बार ब्रेथ रिपीट हो जाती है तो हम उसको two into length plus breadth बोल सकते हैं। तो this is the final formula of perimeter of rectangle, two into length plus breadth, ठीक है। Moving on next, we have one example here. Shabana wants to put a lace border all around a rectangular table cover. अब शबाना क्या चाहती थी कि उसका जो टेबल कवर है उसकी पूरे राउंड में वो एक बॉर्डर लगाए, ठीक है।
अब उसकी जो, जो ये बॉडी फिगर है, अब यहाँ पे 3 metre long and 2 metre wide है। क्या ये जो इसकी लेंथ और ब्रेड्थ है, तो ये जो लेंथ है इसकी लेंथ कितनी है गिवन, तो लेंथ है 3 मीटर लॉन्ग एंड ब्रेड्थ कितनी गिवन है 2 मीटर वाइड। ठीक है, तो find the length of the lace required for the Shabana. अब शबाना को कितनी लेस लगेगी इस पूरे को कवर करने के लिए, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि perimeter of rectangle, perimeter of rectangle हमारा क्या होता है, 2 into length into breadth, sorry plus होगा यहाँ पे इंटू होगा। ठीक है, तो 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेड्थ कैसे निकालेंगे हम, 2 मल्टीप्लाई 3 प्लस 2, तो ये हो जाएगा आपका 5, तो ये हो गया 10, ये हो गया मीटर, कितना हो गया 10 मीटर लॉन्ग उसको क्या लगेगी, लेस लगेगी। ठीक है, जिससे कि वो पूरा बॉर्डर कवर कर सके। Moving on next example, so we have one more example. An athlete take 10 rounds of a rectangular park. एक एथलीट एक रेक्टेंगुलर पार्क के 10 राउंड्स लेता है। So we have this rectangular park here. अब 50 मीटर लॉन्ग, इसकी जो लेंथ है वो है 50 मीटर लॉन्ग। ठीक है, और 25 मीटर क्या है, वाइड है। इसकी जो, जो विड्थ है या हम बोल सकते हैं जो ब्रेड्थ है वो 20 मीटर वाइड है। Find the total distance covered by him. अब वो क्या करता है, 10 राउंड्स लेता है, मतलब इस पूरे के 10 राउंड्स, तो पूरा डिस्टेंस उसने कितना कवर किया वो हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पेरीमीटर निकाल लेंगे इसका। ठीक है, पेरीमीटर ऑफ द पार्क कितना होगा, पेरीमीटर ऑफ द पार्क हो जाएगा टू एल इंटू बी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू इंटू वन सेकेंड, हम्म, अब यहाँ पे सॉरी मैंने यहाँ पे फिर इंटू लिख दिया, यहाँ पे प्लस आएगा, एल प्लस बी। ठीक है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, लेंथ है 50 और प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा 25। ठीक है, तो ये हो गया आपका 50 प्लस 25 75, और यहाँ 2 से मल्टीप्लाई करेंगे मीटर। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका कितना, 0 7 7 14 1 15, तो ये हो गया 150 मीटर लॉन्ग। बट जो एथलीट है क्या करता है athlete, athlete takes 10 rounds of rectangular park, ठीक है, and पेरीमीटर कितना है पार्क का? Perimeter of park is equals to 150 metre long. So यहाँ पे क्या होगा? 10 इंटू वन फिफ्टी मीटर, तो क्या आंसर हो जाएगा आपका? वन फिफ्टी, फिफ्टीन हंड्रेड मीटर। जो ये डिस्टेंस क्या होगा? कवर्ड बाय, मतलब क्या होगा? डिस्टेंस कवर्ड बाय हिम, ठीक है, वन फिफ्टीन हंड्रेड मीटर्स, ठीक है। Moving on next, we have one more example for understanding in deeply perimeter, ठीक है। तो deeply find the perimeter of the rectangle whose length and breadth are 150 centimeter and 1 meter respectively. तो यहाँ पे हमारे पास एक पेरीमीटर है, स्क्वायर है, जिस रेक्टेंगल है सॉरी, जो 1 मीटर क्या है आपका, 1 मीटर वाइड है और 150 सेंटीमीटर आपकी क्या हो गई, इसकी लेंथ हो गई, ठीक है। तो अब मैं इसको सॉल्व करती हूँ। सो, यहाँ पे मैं सबसे पहले करूँगी perimeter of rectangle are 2 into plus breadth, तो क्या हो जाएगा 2 इंटू वन फिफ्टी प्लस 1, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 2 इंटू वन फिफ्टी वन, यहाँ हो जाएगा 2 302, ठीक है। तो ये हो गया आपका 302, 302 क्या हो गया मीटर। आ गया समझ में। Moving on next, one more example for understanding deeply. A farmer has a rectangular field. Farmer की एक रेक्टेंगुलर फील्ड थी of length and breadth 240 metre and 180 metre respectively. अब इसकी वन, अ, टू फोर्टी और 180 मीटर की एक फील्ड थी, ठीक है। He want to fence it 3 rounds of rope as shown in figure. What is the total length of he must use? So सबसे पहले हम क्या करेंगे, अ, इसका पेरीमीटर निकाल लेंगे। तो पेरीमीटर हमारा कितना है, perimeter of rectangular फील्ड कितना हो जाएगा, two L into B, that is two, sorry plus आएगा यहाँ पे, that is two L, two into L मतलब टू फोर्टी प्लस वन एटी, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा, ज़ीरो, ये हो गया ट्वेल्व, फोर, फोर ट्वेंटी हो गया, ठीक है। नाउ इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, अरे एट फोर्टी आपका क्या हो जाएगा, एट फोर्टी मीटर पूरा का पूरा पैरामीटर हो जाएगा किसका, रेक्टेंगुलर फील्ड का। अब आपको क्या करना है, he wants to fence it with three rounds, वो थ्री राउंड में इसको फेंस करना चाहता है, तो he wants to fence it three rounds of rope, ठीक है। सो क्या हो जाएगा, the total length of rope are, total length कैसे निकालेंगे हम, तो थ्री का क्या करेंगे, इंटू करेंगे किससे, एट फोर्टी से, तो कितना हो जाएगा ज़ीरो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। Moving on next, so we have one more example. Find the cost of fencing rectangular park of length 250 meter, breadth 175 meter, the rate of, the rate of 12 per meter. Rate क्या है, एक मीटर का रेट है 12 पर मीटर, तो हमें कॉस्ट निकालनी है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, उसके लिए हमें निकालना पड़ेगा पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगुलर पार्क, कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर पार्क है, है ना, तो इसमें आपका ये हो गया 175 और ये हो गया आपका 250, ठीक है, ये भी हो गया 250, ये हो गया 175। अब इसका पेरीमीटर हम कैसे निकालेंगे, तो perimeter of rectangular park equals to 2 into length plus breadth, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 2 इंटू 250 प्लस 175, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 2 इंटू 5 और ये हो गया आपका Twelve carry one four, four twenty five हो गया, ठीक है, फोर ट्वेंटी फाइव हो गया ना, हो गया थ्री फिफ्टी और हो गया फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब आपका ये कितना हो जाएगा, तो फाइव एट, तो ये हो गया आपका एट फिफ्टी मीटर। इसकी जो पैरामीटर निकल के आई वो कितनी हो गई, एट फिफ्टी मीटर, ठीक है। अब हमें क्या करना है, आ, एक मीटर का जो रेट है वो ट्वेल्व मीटर है, है ना। एक मीटर का रेट कितना है, ट्वेल्व रुपीज है। तो हम क्या करेंगे, the rate of rupees twelve per metre, so the cost of fencing a rectangular field, sorry park होगा, रेक्टेंगुलर पार्क कितनी हो जाएगी कॉस्ट, तो ये हो जाएगा आपका, अ, ट्वेल्व पर मीटर है और आपके पास टोटल मीटर कितने, एट फिफ्टी हैं, डिवाइडेड बाय आप इसको ट्वेल्व कर दोगे, सॉरी मल्टीप्लाई करोगे ना, डिवाइड नहीं करोगे, सॉरी सॉरी। हम्म, अब क्या करोगे यहाँ पे, ये हो जाएगा आपका कितना, ट्वेल्व, एक सेकेंड, हाँ देखो आप क्या करोगे, आपको एट फिफ्टी मीटर है तो आपको एट फिफ्टी मीटर में हर एक मीटर ट्वेल्व पर मीटर है, तो आपको पूरा टोटल मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि एट फिफ्टी का जो फेंसिंग का कॉस्ट है वो कितना आएगा। ये हो जाएगा आपका, अ, ट्वेल्व, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय एट फिफ्टी, तो कितना निकल के आएगा, ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय एट फिफ्टी, तो ये आएगा आपका कुछ, तो ये होगा आपका रुपीज वन जीरो टू डबल जीरो, ये इतनी कॉस्टिंग आएगी, ठीक है। So moving on next question, perimeter of a regular shape. अभी हमने क्या देखा, रेक्टेंगल का पेरीमीटर कैसे निकालते हैं। अब रेगुलर शेप, जैसे कि हमारा पहला शेप है स्क्वायर, तो पे-, स्क्वायर का पेरीमीटर कैसे निकलता है, तो स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर की चारों साइड्स कैसी होती है, इक्वल होती है। ये मैंने आपको बताया है, आ, कुछ एक एक्सरसाइज में मैंने बताया है, कुछ प्रीवियस चैप्टर में ऑलरेडी मैंने पढ़ाया है कि स्क्वायर क्या होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है। तो हमको पता होता है स्क्वायर की कंडीशन होती है, उसकी ऑल साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। बट हमें ये भी पता है कि पैरामीटर निकालने के लिए हमें सारी साइड्स को ऐड करना होता है, तब हमारा पैरामीटर निकलता है स्क्वायर का। तो अब यहाँ पे जब सारी साइड इक्वल है तो हम इसको लिख सकते हैं four into length of a side, ठीक है। क्या लिख सकते हैं, four into length of a side. तो ऐसे ही अब हमारा नेक्स्ट फिगर है इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल में ट्रायंगल की भी ऑल साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो हम बोल सकते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो पेरीमीटर होगा वो क्या हो जाएगा, three into length of a side, क्योंकि सारी साइड इक्वल है तो three into length of side. अब देखो यहाँ पे सपोज हमारे पास वन वन मीटर का एक स्क्वायर गिवन है, ठीक है। तो अगर मुझे इसका पेरीमीटर निकालना है तो मुझे क्या करना होगा, तो इसका perimeter of this square. अगर मैं इस स्क्वायर का पेरीमीटर निकालती हूँ तो कितना हो जाएगा, one plus one plus one plus one हो जाएगा, ठीक है। और मैं ऐसा भी कर सकती हूँ कि फोर इंटू वन, तो आंसर मेरा आ जाएगा फोर। यहाँ पे भी आंसर मेरा कितना आएगा, फोर। तो ये क्या हो जाएगा, फोर मीटर, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे इक्विलेटरल ट्रायंगल की जितनी भी साइड है वो फोर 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 है, तो फोर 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 तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे कितना आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमको दो शेप और समझ में आ गए, एक है स्क्वायर और दूसरा है इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो स्क्वायर का पेरीमीटर हम कैसे निकालते हैं, फोर इंटू लेंथ, और इक्विलेटरल ट्रायंगल का three into length. One more example, find the distance travel by Shaina if she takes three round of a square park of side seventy metre, ठीक है। सॉल्यूशन, अब हमें बताना है कि जो डिस्टेंस शाइना ने ट्रेवल किया है, अगर उसने तीन राउंड लिए हैं स्क्वायर पार्क के, और जिस, जिस पार्क की जो साइड है वो है सेवेंटी मीटर, मतलब सेवेंटी मीटर क्या हुआ, पेरीमीटर हुआ उसका, क्या हुआ, पेरीमीटर। देखो perimeter of a square park कितना हो जाएगा, फोर इंटू, क्योंकि स्क्वायर पार्क है तो उसकी एक साइड की जो डिस्टेंस है वो सेवेंटी मीटर है, तो four into length of a side हो जाएगी, तो कितनी हो जाएगी, फोर इंटू सेवेंटी, तो आंसर कितना हो जाएगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट टू एटी, ठीक है। ये आपका डिस-, तो distance covered in one round. अब वन राउंड में उसने कितना, उसने कितने राउंड्स लिए हैं, थ्री राउंड्स लिए हैं, कितने राउंड्स लिए, कहाँ लिखा था, शी टेक्स थ्री राउंड, ठीक है। तो distance covered in one round, one round में कितना डिस्टेंस कवर हुआ, टू एटी, और therefore distance travel in three round, तो थ्री राउंड में three into two eighty metre, तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे जीरो टू एट ज़ा थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन एट, तो ये हो गया आपका एट फोर्टी मीटर। तो this is the final answer, ठीक है। आगे समझ में इसको कैसे सॉल्व करना है, तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर आपको इस तरीके सॉल्व करना है। So we have one more example, Pinky run around a square field of side 75 metre. अब पिंकी क्या कर रही है, एक स्क्वायर फील्ड को रन कर रही है, ठीक है। ये है आपकी एक स्क्वायर फील्ड। अब स्क्वायर फील्ड में ये सारी की सारी साइड आपकी कैसी हो गई, 75, 75 और 75। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पेरीमीटर निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो पेरीमीटर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा four into length of the side, length of side. तो कितनी है four into length of side, तो वो हो गई हमारी 75। तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा, अ, टू हंड्रेड नहीं 200 नहीं होगा, सॉरी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन, थर्टी, तो ये हो जाएगा आपका 300। ठीक है, और ये क्या हो जाएगा 300 मीटर। अब क्या है, Bob runs around a square rectangular field with length 160 meter and breadth 105 meter. तो बॉब क्या कर रहा है यहाँ पे, बॉब क्या कर रहा है, बॉब रन्स रेक्टेंगुलर फील्ड, ठीक है, तो जिसकी की लेंथ कितनी है हमारे पास, लेंथ है 160 और ब्रेड्थ है 105। ठीक है, ये कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा टू इंटू फाइव सिक्स टू, इतना हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना होगा, टू फाइव ज़ा टेन, ट्वेल्व, थर्टीन, थ्री कैरी वन, टू टू ज़ा फोर वन फाइव, थ्री हो गया आपका 530, क्या हो जाएगा मीटर। ठीक है, अब क्या करना है, who cover more distance and by how much, तो इन दोनों में से ज़्यादा डिस्टेंस कौन कवर कर रहा है, बॉब कर रहा है। क्या कर रहा है, Bob covers more distance by कितना कर रहा है, तो 530 माइनस 300, तो आंसर हो जाएगा आपका 300 माइनस होगा तो आपका आंसर हो जाएगा 330, नहीं 230 होगा, 230 मीटर, इतना डिस्टेंस वो ज़्यादा कवर कर रहा है, ठीक है, पिंकी से। So moving on next example, that is find the perimeter of a regular pentagon with each side measuring 3 centimetre. अब पेंटागन है, पेंटागन कैसा होता है आपको पता है, पेंटागन कैसा होता है, देखो मैं बताती हूँ। पेंटागन की कितनी साइड होती है, ये हो गया पेंटागन, ठीक है। अब देखो ये पेंटागन है और इसकी जो सारी साइड है वो कितनी है, 3। कितनी होगी सारी साइड्स का मेजरमेंट, 3 सेंटीमीटर। अब इसका अगर हमें पैरामीटर निकालना है तो हम क्या करेंगे, 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे हम कर देंगे 5 इंटू थ्री, तो हो जाएगा हमारा कितना 15, ठीक है। तो ये हमारा निकल के आ जाएगा यहाँ पे 15, ठीक है, कितना आ गया 15 सेंटीमीटर। आगे समझ में पेंटागन मतलब जितनी साइड होंगी और अगर लेंथ इक्वल है तो हम क्या करेंगे, जितनी भी साइड होंगी, अगर हेक्सागोन है तो 6, ठीक है, जितनी भी साइड हो, साइड होगी उतना इंटू जो भी हमारे पास लेंथ गिवन होगी, ठीक है। Moving on next example, the perimeter of a regular hexagon is 18 centimeter. How long is its one side?
अब हमको पेरीमीटर दिया है हेक्सागोन का 18 सेंटीमीटर और how long is its one side. अब हमें बताना है कि उसकी एक साइड जो है वो कितनी लॉन्ग होगी। इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमको यहाँ पे वन सेकेंड ना, इसको पहले मैं इरेज कर दूं, तो मैं आपको यहाँ पे पहले हेक्सागोन बना के बता दूं, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि हेक्सागोन की कितनी साइड होती है। तो ये हो गई एक साइड, ये हो गई दूसरी, ये हो गई तीसरी, ये हो गई चौथी, पांचवी और ये हो गई आपकी सिक्स्थ। तो ये हो गया आपका एक रेगुलर हेक्सागोन। अब इसका जो पेरीमीटर गिवन है वो है आपका 18 सेंटीमीटर। तो इसमें कितनी साइड्स थी, इसकी साइड्स कितनी थी, 6 थी। 6 इंटू जो भी इसकी लेंथ गिवन होगी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका पेरीमीटर का फॉर्मूला। तो बट यहाँ पे हमें पता है कि पेरीमीटर कितना है, तो 18 हमारे पास ऑलरेडी पेरीमीटर है 18 सेंटीमीटर, और यहाँ पे हमको 6 इंटू एल निकालना है। तो हमें क्या निकालनी है, लेंथ। तो हम क्या करेंगे, 18 को डिवाइड कर देंगे 6 से, तो हमारी एल निकल के आएगी। तो ये कितना हो जाएगा, एल इक्वल्स टू हो जाएगा थ्री सिक्स एटीन, तो ये आपकी 3 होगी। तो आपकी एक साइड जो होगी वो 3 मीटर, 3 सेंटीमीटर लॉन्ग होगी, ठीक है। आगे समझ में इसको कैसे कैलकुलेट करना है, तो ये तरीका है। नाउ वी हैव एक्सरसाइज। अब हम 10.1 एक्सरसाइज यहाँ पे सॉल्व करेंगे। सो 10.1 एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन है हमारे पास, find the perimeter each of the following figure. अब यहाँ पे हर फिगर का हमें क्या करना है, पेरीमीटर फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम ए लेते हैं। तो ए फिगर में अगर मैं पेरीमीटर फाइंड करती हूँ तो मेरे पास क्या होगा, देखो अब डायरेक्ट डायरेक्ट मैं लिख रही हूँ यहाँ पे, है ना, ये हो जाएगा 2 प्लस 1 प्लस 5 प्लस कितना है 4 सेंटीमीटर। तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो गया 10 11 12 सेंटीमीटर इसका आंसर होगा ए का। बी फिगर में मेरे पास कितना होगा, तो बी फिगर में मेरे पास है कितना है, 23 plus 35 centimetre plus 40 centimetre plus 35 centimetre, ठीक है। तो अब इनको मैं ऐड करती हूँ तो ये हो जाएगा मेरा 70 और ये हो जाएगा 80, 90, 100, 110, 120, 133 आंसर हो जाएगा मेरा क्या, सेंटीमीटर। सो सी क्वेश्चन है मेरे पास, यहाँ पे मेरा सारी की सारी साइड कितनी है, 15 सेंटीमीटर। तो जब मैंने बताया था कि ऑल साइड्स आपकी इक्वल होती है तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, 4 इंटू लेंथ। तो यहाँ पे हो जाएगा 4 इंटू 15, तो your answer will be four five ज़ा ट्वेंटी, फोर वन ज़ा फोर, फाइव सिक्स, तो 60 क्या हो जाएगी सेंटीमीटर। नाउ अब यहाँ पे हमारे पास वन मोर क्वेश्चन है, that is question number D. अब यहाँ पे भी 1 2 ये पेंटागोन है, ठीक है, तो डी में भी क्या है, पेरीमीटर ऑफ पेंटागन, ठीक है। पेंटागन में कितनी साइड होती है, फाइव इंटू लेंथ, तो कितनी हो जाएगी फाइव इंटू फोर, तो ये हो जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस ऐसे आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ पे अब आपके पास एक थोड़ा सा डिफिकल्ट और एक बड़ा क्वेश्चन आया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको एक क्वेश्चन करवाती हूँ और एक क्वेश्चन मैं आपको, अ, होमवर्क में दूंगी, ठीक है। तो हम ये वाला करते हैं एफ, और अगर आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करने में कुछ भी प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझे, अ, कमेंट करिएगा, तो मैं आपको इसका सॉल्व करवा दूंगी। So we have question number F. Now perimeter of this shape, तो हम करेंगे पेरीमीटर ऑफ द शेप क्या होगा, सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये होगा हमारा 4 सेंटीमीटर प्लस 1 प्लस 3, हम यहाँ पे आएंगे, फिर यहाँ आए, फिर यहाँ, अब यहाँ पे आएंगे तो ये हो जाएगा 2, फिर हो जाएगा 3, फिर हो जाएगा 4, यहाँ आ गए, फिर 1 प्लस 3, ठीक है। अब यहाँ चले गए तो ये हो गया 2 प्लस, यहाँ आ गए तो कितना हो गया 3, फिर इधर आए तो 4, फिर 1, फिर 3, फिर 2, फिर 3, फिर 4, फिर 1, फिर 3, फिर प्लस 2 प्लस 3, ठीक है। तो इस तरीके से हमको इसे सॉल्व करना है, ठीक है। ये 3 2 3 3 2 3 1। अब यहाँ पे हम करते हैं इसको ऐड, 4 प्लस 1 5 6 7 8 9 10 13 17 18 19 20 21 23 24 25 26 30 31 34 36 39 39 था ना, 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52। So your answer will be 52 centimetre. एक बार और कैलकुलेट करना, हो सकता है आंसर में थोड़ी गड़बड़ी हो। तो इसका आंसर कितना आएगा, 52 सेंटीमीटर। यहाँ पे हमने क्या किया, पेरीमीटर निकालने के लिए सारी की सारी साइड्स को हमने क्या किया, पहले लिख लिया और सारी साइड के जो भी मेजरमेंट है उनको हमने ऐड किया। ऐड करके जो हमारा फाइनल सम आया वो हमारा हो गया पेरीमीटर। इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करोगे, this is the homework for you, very important question है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों, ठीक है। Moving on next question, that is question number 2। The lid of a rectangular box of side 40 centimetre. एक रेक्टेंगुलर बॉक्स की जो लिड है उसकी एक साइड 40 सेंटीमीटर बाय, uh, 10, uh, 10 centimetre is sealed all around with the tape. What is the length of the tape required? तो जो टेप हमें रिक्वायर्ड होगा, लेंथ है ना टेप का, तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, लिड का जो रेक्टेंगुलर हमारा बॉक्स है उस रेक्टेंगुलर बॉक्स के क्या मेजरमेंट्स हमें गिवन है। तो रेक्टेंगुलर बॉक्स में उसने बताया हमें कि, जो हमारी 40 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर की इसकी लेंथ और विड्थ है, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा कि लेंथ निकालनी है टेप की, तो कितनी होगी, the length of tape equal क्या हो जाएगा, पेरीमीटर हो जाएगा, किसका, लिड का, पेरीमीटर ऑफ लिड। तो कितना होगा पेरीमीटर ऑफ लिड, तो पेरीमीटर हो जाएगा लिड का हो जाएगा टू और फोर्टी प्लस टेन हो जाएगा, तो ये हो गया आपका टू फिफ्टी हो गया, तो your answer will be hundred centimetre, ठीक है। तो this is the question number second of your. Now अब मैं एक ब्लैंक पेज लेती हूँ और आपको नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करवाती हूँ। Third, a table top measure two metre twenty five centimetre by one metre fifty centimetre, what is the perimeter of the table top. तो यहाँ पे हमको टू मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर दिया है और वन मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर गिवन है, ठीक है। तो टेबल टॉप जो है हमारा ठीक कितना है, two metre one second. Table top की जो लेंथ है वो है हमारी टू मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर और विड्थ कितनी गिवन है, वन मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर। तो विड्थ है हमारी वन मीटर और यहाँ पे है फिफ्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम इसको पहले तो दोनों को क्या कर लेंगे, हम ऐड कर लेंगे। क्यों? क्योंकि पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, two into length plus breadth. तो मैं यहाँ पे टू इंटू हमारे पास लेंथ प्लस विड्थ है गिवन, तो हम दोनों पहले इनको ऐड कर लेते हैं। तो हमने ऐड किया तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव और यहाँ पे हो जाएगा थ्री मीटर। अब इसको अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव इंटू टू हो जाएगा आपका कितना, वन फिफ्टी। तो वन आपका क्या हो गया हंड्रेड, और आपको पता है कि one metre equals to hundred centimetre होता है, तो वन जो होगा आपका इधर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और वन हो जाएगा सेवन, तो ये हो जाएगा आपका सेवन मीटर्स। कितना हो जाएगा सेवन मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर। ये टोटल आपकी क्या हो जाएगी, पेरीमीटर हो जाएगी, मतलब आपको टेबल टॉप की जो पेरीमीटर होगी वो इतनी हो जाएगी, ठीक है। This is the table top perimeter. Now question number क्या था ये आपका, थर्ड क्वेश्चन था। Now moving on next question, that is question number four. What is the length of a wooden strip required to frame a photograph? अब अगर आपको एक फोटोग्राफ को फ्रेम करना तो वुडन स्ट्रिप जो होगी वो कितनी लगेगी, ठीक है। तो आपको जो लेंथ और ब्रेड्थ है वो गिवन है, ठीक है। फोटोग्राफ की लेंथ और विड्थ गिवन है, कितनी है, एक तो थर्टी टू है और एक ट्वेंटी वन है।
तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे? आप इसका भी पेरीमीटर निकालोगे। क्या होता है पेरीमीटर का formula? Two into thirty two plus twenty one, है ना। तो ये हो गया आपका टू इंटू, ये हो गया आपका कितना, फिफ्टी थ्री, ठीक है। अब कितना हो जाएगा, सिक्स टेन, तो ये टोटल हो गया सेंटीमीटर। इतनी आपको वन ज़ीरो सिक्स सेंटीमीटर की स्ट्रिप लगेगी इसको फ्रेम करना है। Now the rectangular piece of a land measure 0.7 kilometre और 0.5 किलोमीटर। तो हमारे पास एक लैंड है 0.7 और 0.5 किलोमीटर, दोनों क्या में है, के एम में है, ठीक है। ये हमारे पास एक रेक्टेंगुलर लैंड है, ठीक है। Each side is to be fenced with four rows of wire. What is the length of wire? अब हर एक साइड को फेंस करने के लिए कितनी रोज लग रही हैं? फोर रोज। कितनी रोज लगेंगी देखो, each side is to be fenced with four rows of wire. हर एक साइड को फेंस करने के लिए चार रोज की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, वायर की। तो पहले तो हम इसका पेरीमीटर निकाल लेंगे। तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा, तो इसका जो पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर ऑफ लैंड, वो हो जाएगा आपका two into zero point seven plus zero point five. तो ये हो गया आपका टू इंटू, ये हो जाएगा आपका सेवन और फाइव आपका कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। तो और ये वन टू के बाद है तो ये हो गया आपका पॉइंट ट्वेल्व, है ना, कितना हो गया पॉइंट ट्वेल्व। तो ये वन पॉइंट टू क्या हो गया यहाँ पे, one point, sorry one point two होगा, है ना, वन पॉइंट टू किलोमीटर्स। तो ये हो गया आपका टू पॉइंट फोर किलोमीटर्स। अब आपको एक साइड को कितनी रोज लग रही है, फोर रोज लग रही है वायर की, ठीक है, एक साइड। तो, तो इसमें हमको कितनी वायर्स लग जाएंगी, तो हम इसको करेंगे four into two point four kilometres. तो ये हो जाएगा आपका फोर फोर ज़ा सिक्सटीन का सिक्स कैरी वन, फोर टू ज़ा एट वन नाइन, तो ये जाएगा आपका नाइन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। अगर इसको मुझे मीटर में करना है तो इसको मैं इंटू थाउजेंड कर दूंगी, तो ये कितना हो जाएगा मेरा नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा नाइन्टी सिक्स मीटर और हम इसको बोल सकते हैं नाइन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, ठीक है। तो इतनी आपको वायर रहेगी required. Moving on next question, that is question number four. तो ये दोनों तो मैंने अभी सॉल्व करवा दिए हैं। नाउ सिक्स्थ क्वेश्चन, ठीक है। Find the perimeter of each of the following shape. हमें हर शेप का पेरीमीटर बताना। तो जैसे कि हमारे पास ट्राइंगल है, तो पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल कितना होगा, पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल कितना होगा, ये हो जाएगा आपका three plus four plus five, तो कितना हो जाएगा ये seven eight nine ten eleven twelve, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर। फिर बी क्वेश्चन में आपके पास एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है ना, तो ये हो जाएगा आपका पेरीमीटर ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल, ठीक है। आप इक्विलेटरल ट्राइंगल का पैरामीटर क्या होता है, थ्री इंटू एल, तो यहाँ पे हो जाएगा three into nine, sorry answer will be nine three ज़ा twenty seven centimetre. So moving on next C question, an isosceles triangle, ठीक है, with each equal sides 8 centimeter each and third side is, uh, 6 centimeter, ठीक है। तो इसका पैरामीटर कैसे निकाल, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि आइसोसेलेस क्या होता है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो साइड्स जो होती हैं वो इक्वल होती है और एक साइड इक्वल नहीं होती है, ठीक है। तो, न, आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो साइड इक्वल होती है तो हमें क्या करना है, पेरीमीटर ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, ये होगा आपका तीनों साइड्स को हम ले लेंगे, तो eight plus eight plus six, तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे 16 और हो जाएगा आपका 22, क्या हो जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है। Moving on next question, that is question number 7। अब यहाँ पे भी आपको पैरामीटर निकालना है ट्रायंगल की जिसकी साइड्स है 10, 14 एंड 15, तो ये आप कर लोगे, ये बहुत ईजी है, होमवर्क में सॉल्व कर लेना। Find the perimeter of a rectangular hexagon with each side 8 centimetre. अब हेक्सागोन जो है उसकी हर एक साइड कैसी है, 8 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका अगर मैं पैरामीटर निकालती हूँ एट्थ क्वेश्चन का, तो हम निकालेंगे पेरीमीटर ऑफ हेक्सागन, ठीक है, कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका सिक्स इंटू एल, मतलब सिक्स इंटू एट, मतलब सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट मीटर, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन में आपको क्या करना है, find the side of a square whose perimeter is 20। तो आपको पता है कि पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर कितना होता है, perimeter of square 4 into L, ठीक है, length of side 4 into L हो गया, ठीक है। अब क्या होगा कि हमें पता है कि पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर तो हमें गिवन है, कितना है 20 सेंटीमीटर, बट हमें 4 इंटू एल नहीं पता है, तो हम यहाँ पे 20 डिवाइडेड बाय 4 करेंगे इंटू एल, ये हो जाएगा हमारा 5 इक्वल्स टू एल। तो आपकी एक साइड जो होगी वो 5 मीटर की होगी, ठीक है। Moving on next question, that is question number 10। The perimeter of a rectangular pentagon is 100 centimetre, how long is its each side. एक रेगुलर हमारे पास पेंटागन है जो कि 100 सेंटीमीटर जिसकी पेरीमीटर है, तो उसकी एक साइड कितनी होगी वो हमें निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेंगे पेरीमीटर सबसे पहले हम लेंगे पेरीमीटर ऑफ, अ, क्या ले लेंगे सबसे पहले हम पेरीमीटर ऑफ कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं, 10, पेंटागन। तो यहाँ पे हमारे पेंटागन की पेरीमीटर कितनी है, तो ये है 5 इंटू साइड्स, है ना, जो भी साइड है ऑल साइड्स। तो ये हो गया हमारा 5 इंटू साइड, बट यहाँ पे हमको गिवन है 100 सेंटीमीटर पेरीमीटर ऑलरेडी गिवन है, तो 100 डिवाइडेड बाय 5 कितनी हो जाएगी, ऑल साइड्स हो जाएगी, तो कितना हो जाएगा 20 इक्वल टू एस। एक साइड कितनी की हो जाएगी 20, ठीक है। Next question, the piece of string is 30 centimetre long. एक स्ट्रिंग है जो कि कितने सेंटीमीटर लॉन्ग है, 30 centimetre. What will be the length of each side of its string used to form a square? एक स्ट्रिंग जो है वो 30 सेंटीमीटर है, अगर हमें स्क्वायर बनाना है, ठीक है, तो उसके लिए हमें लेंथ बतानी कि एक साइड की लेंथ कितनी होगी, ठीक है। तो अभी जैसे स्क्वायर है तो ये हो गया आपका 30 पैरामीटर हो गया, तो स्क्वायर कितना होता है 4 इंटू एल या एस जो भी लिखना हो आपको, तो ये हो जाएगा आपका, अ, 30 डिवाइडेड बाय 4, क्योंकि स्क्वायर तो आपकी एक साइड जो होगी वो इतनी हो जाएगी। जब इसको डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट पॉइंट जीरो आएगा ट्वेंटी, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो सेवन पॉइंट फाइव की आपकी एक साइड होगी स्क्वायर, ठीक है। नाउ ये हो गया आपका बी क्वेश्चन, ये हो गया आपका ए क्वेश्चन। अब यहाँ पे इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के केस में आपका पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, 3 इंटू ऑल साइड्स, है ना, और 30 आपका पेरीमीटर गिवन है, तो ये हो गया आपका 30 divided by 3 equal to S, तो ये हो गया आपका 10। तो एक साइड जो हो गई आपकी वो कितनी हो गई, 10 सेंटीमीटर की, है ना। अब एक रेगुलर हेक्सागोन है, हेक्सागोन में आपकी अगर 30 सेंटीमीटर पेरीमीटर है और हेक्सागोन कितना है 6 इंटू एल, तो ये हो जाएगा आपका सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो फाइव इज इक्वल टू एल, तो आपकी एक साइड जो होगी वो 5 सेंटीमीटर की होगी, है ना, इजी। तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। Now moving on next question, that is question number 15। Sweety run around a square park side 75 metre, Bulbul run around a square park with length 60 metre and 45 metre. Who cover less distance? हमको बताना है कि लेस डिस्टेंस कौन कवर कर रहा है। तो पहले हमें स्क्वायर पार्क की जो एक साइड गिवन है तो हमें इसका पेरीमीटर निकालना पड़ेगा, फिर बुलबुल जो, अ, रेक्टेंगुलर पार्क को रन कर रही है उसका पेरीमीटर निकालना पड़ेगा, दोनों के पेरीमीटर को माइनस करना पड़ेगा और बताना पड़ेगा कौन कम लेंथ कवर कर रहा है। तो 15 क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम निकालेंगे कि स्वीटी जो है वो स्क्वायर पार्क को रन कर रही है, किसको कर रही है, Sweety run square park of side कितना? 75 सेंटीमीटर। तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा इसका? Perimeter of, perimeter of square park कितना पेरीमीटर होगा स्क्वायर पार्क का? तो हो जाएगा 4 इंटू सेवेंटी फाइव मीटर। तो योर आंसर विल बी, कितना आंसर हो जाएगा आपका? तो आपका आंसर हो जाएगा, अ, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन, थर्टी। तो ये हो गया आपका 300 मीटर। अब बुलबुल जो है वो रेक्टेंगुलर पार्क को कवर कर रही है। किसको कर रही है? Bulbul run a rectangular park, ठीक है, जिसकी लेंथ और विड्थ कितनी है? 60 मीटर एंड विड्थ कितनी है? 45 मीटर, ठीक है। तो इसका अगर मैं पेरीमीटर निकालती हूँ, क्या निकालती हूँ? पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। अगर मैं रेक्टेंगल का पेरीमीटर निकालूंगी तो वो हो जाएगा 2 इंटू सिक्सटी प्लस फोर्टी फाइव, ठीक है। ये कितना हो जाएगा? 2 इंटू, ये हो गया आपका 5, ये हो गया 10, 0, 10। तो ये इसको मल्टीप्लाई करो, टू फाइव ज़ा टेन, कैरी वन, टू जीरो ज़ा जीरो, वन, टू वन ज़ा टू, तो ये हो गया आपका 210 मीटर। तो देखो एक कवर कर रही है 300 और दूसरी कवर कर रही है 2110, तो कितना आंसर आएगा आपका? कैरी 1, यहाँ पे आ जाएगा 1, तो आपका आंसर आ जाएगा 190। कितना आ जाएगा? 190, ठीक है। आगे समझ में? नहीं, यहाँ पे 0 आएगा, 90 अब आएगा, कितना आंसर आएगा? 90। तो कौन, अ, लेस कर रहा है? बुलबुल। बुलबुल कितना कर रही है? 210 मीटर, और स्वीटी कर रही है 300 मीटर, तो कम कौन कर रहा है? बुलबुल, ठीक है। So one more question is here, that is question number 60। यहाँ पे भी आपको बहुत सारे फिगर्स दिए हैं और उनके पैरामीटर्स आपको कैलकुलेट करने हैं। सो पहला फिगर मेरा क्या है यहाँ पे, तो फर्स्ट फिगर है, वन सेकेंड है ना, हाँ फर्स्ट फिगर है आपका स्क्वायर 25 सेंटीमीटर का है, ठीक है। तो स्क्वायर में, अ, ए स्क्वायर कितना होता है हमारा, पेरीमीटर कैसे निकालेंगे हम स्क्वायर का, तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर कितना हो जाएगा, 4 into length, that is 4 into 25 centimetre, तो कितना हो जाएगा, 100 सेंटीमीटर का एक स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। Moving on next, that is rectangle 20 और 30। अब यहाँ पे हम करेंगे पेरीमीटर ऑफ rectangle, ठीक है। अब हमको रेक्टेंगल का पेरीमीटर कैसे निकालना है, तो 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, 2 इंटू क्या वैल्यू है हमारी, 30 एंड 20, तो ये हो गया हमारा 30, ये हो गया 20, तो ये दोनों हो गए 50, तो आंसर विल बी 100 सेंटीमीटर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या गिवन है, एक और है, ये 40 और 10 का है, तो ये वाला आप कर लेना। सी क्वेश्चन आपका होमवर्क है, ये वाला आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। ट्रायंगल मैं करवा देती हूँ, 30, 30 और 40, ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है। डी क्वेश्चन यहाँ पे आएगा आइसोसेलेस ट्रायंगल, तो पेरीमीटर ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल, ठीक है, कितना है, 30 30 40, ये हो जाएगा 30 प्लस 30 प्लस 40, तो ये भी हो जाएगा आपका 100 सेंटीमीटर। तो देखो सबकी जो पेरीमीटर है वो सेम आ रहा है, मतलब यहाँ पे भी आपका पेरीमीटर कैसा आएगा, सेम आएगा, ठीक है। तो ये है आपका solution. Moving on next question and last question of this exercise, that is question number 17. Avneet buy 9 square paving slab. Avneet ने क्या किया, 9 स्क्वायर पेविंग स्लैब्स बाय किए, each with a side of half metre, एक जो था वो हाफ मीटर के साइड का था। He lays them in a form of a square, इसने उसको स्क्वायर के फॉर्म में लगा दिया। What is the perimeter of his arrangement, आपको इसके स्क्वायर का जो अरेंजमेंट है इसका पेरीमीटर आपको निकालना है। तो यहाँ पे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the perimeter of his arrangement, हमको उसके अरेंजमेंट का पेरीमीटर बताना है। तो सबसे पहले हम लेंगे ए में side of square, side of square हमारी कितनी हो जाएगी, 3 इंटू वन बाय टू, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री बाय टू, ठीक है। अब वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the perimeter of the arrangement, ये जो अरेंजमेंट है इसका पेरीमीटर क्या होगा, तो ये हो जाएगा पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर का पेरीमीटर क्या होगा, 4 इंटू जो भी हमारा साइड है, तो हमारी एक साइड कितने की है, थ्री बाय टू की, ठीक है। तो ये हो गई हमारी थ्री बाय टू की हो गई, तो ये हो जाएगा हमारा कैंसिल होगा, तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है। तो इस अरेंजमेंट का जो पेरीमीटर होगा वो हो जाएगा 6 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट है, Shari does not like his arrangement, उसको ये अरेंजमेंट पसंद नहीं आया। She gets him to lay them out like a cross, उसने क्रॉस बना दिया। What is the perimeter of his arrangement, तो, अ, इस अरेंजमेंट का अगर मैं पेरीमीटर निकालती हूँ तो कैसा निकलेगा देखो, तो पेरीमीटर ऑफ क्रॉस, ठीक है। तो ये हमारी एक साइड जो है वो वन बाय टू मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो अगर मैं इस दोनों को लेती हूँ, यहाँ तो मेरा ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, बट ये वाला पूरा मेरा वन होगा, ये भी वन होगा, ये ज़ीरो पॉइंट फाइव, फिर ये one, one, zero point five, one, one, zero point five, one, one, ठीक है। तो इसको मैं ऐड करती हूँ, यहाँ से मैं स्टार्ट करती हूँ। तो ये पहला हो जाएगा मेरा zero point five plus one plus one plus zero point five, फिर नेक्स्ट हो जाएगा वन प्लस वन, फिर plus zero point five plus one plus one, फिर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव, फिर हो जाएगा प्लस वन प्लस वन, ठीक है। तो आंसर कितना होगा, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव कितनी टाइम्स है, one two three four, four times क्या है, ज़ीरो पॉइंट फाइव है, और प्लस वन कितनी टाइम्स है, one two three four five six seven eight, ठीक है। वन कितनी टाइम है, वन इंटू एट, तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी मतलब टू और प्लस एट, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट, ठीक है। तो ये इसका बी का पैरामीटर आ गया, ठीक है, कितना आ गया, ट्वेंटी एट, ठीक है। Next, which is has greater perimeter. अब बड़ा पैरामीटर किसका होगा, तो बट ऑब्वियस है क्रॉस का होगा, तो हम क्या बोलेंगे, क्रॉस का जो पैरामीटर है वो कैसा है, ग्रेटर है। अब D, Avneet wonders if there is a way of getting an even greater perimeter. Can you find a way of doing this? The paving slab must meet along complete edges. They need, they cannot be broken. तो क्या आप बना सकते हो इन जो ये आपके पेविंग, उम, स्क्वायर्स हैं, इनको यूज करके आप कोई और भी शेप दे सकते हो और उस शेप से आप बता सकते हो कि क्या पैरामीटर उसका ग्रेटर होगा, तो होगा। आपके लिए ये होमवर्क है, ये आपको बनाना है, ठीक है। So this is the last question of this exercise, that is question number 17। Almost मैंने सारे क्वेश्चन कवर करवाए हैं। आज की क्लास में हमने देखा कि पैरामीटर्स क्या होते हैं, किसी भी शेप के पैरामीटर्स कैसे निकाले जाते हैं, फिर square, rectangle, equilateral triangle, isosceles triangle, simple triangle, इन सब के पैरामीटर्स हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने आज की क्लास में देखी हैं, जो कि बहुत ही इजी हमें लगी। वो तभी इजी लगेगी जब आप रिवीजन करेंगे, ठीक है। साथ में मैंने आपको कुछ होमवर्क भी दिया है, तो आपको क्या करना है, होमवर्क को सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है, ठीक है। और अगर क्लास में कुछ भी कहीं पे भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप बताइए, मैं आपके डाउट जरूर क्लियर करूंगी, ठीक है। So that's it for the day. I am going to leaving this class now. Thank you so much.